मैं हूँ कोमल और Recipes Of Komal में आपका स्वागत है। मैं आज बनाने जा रही हूँ अंडे आलू की मसाले वाली कड़ी, जो बहुत ही टेस्टी लगती है और हमारे घर में भी सबको पसंद आती है। एक बार ज़रूर मेरे तरीके से आप अंडे आलू की कड़ी बनाकर देखें, आपके घर के आदमी पूछेंगे कि कहाँ से सीखा, तो ज़रूर आप एक बार ट्राई करें। तो चलिए आज का हम वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि मेरी वीडियो अगर जो आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और मेरे वीडियो के नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और इसी तरीके के वीडियो में लेके आती रहूँ। तो चलिए आज का हम वीडियो शुरू करते हैं। अंडे आलू की कड़ी बनाने के लिए हमें इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, मैंने पाँच बॉयल अंडा लिया है, जिसको मैंने अच्छे से बॉईल करके इसका छिलका को हटा लिया है। और पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं मैंने, और एक छोटी टमाटर, एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने अच्छे से रफली चॉप्ड कर लिया है, ये देखिए स्लाइस से। और एक मैंने तेज़पत्ता लिया है, थोड़ी सी धनिया पत्ती गार्निशिंग के लिए। मसाले में मैं पेस्ट बनाने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत लगेगी वो देख सकते हैं आप। ये देखिए, मैं एक बड़े साइज़ के प्याज को अच्छे से काट ली हूँ, ये देखिए। और चार हरी मिर्च का मैं इस्तेमाल करूँगी, दस से पंद्रह लहसुन और थोड़ी सी अदरक, एक बड़ा चम्मच साबुत जीरा और काली मिर्च, छोटा चम्मच धनिया, और ले रही हूँ पाँच से छः बड़े चम्मच ऑयल, रिफाइन ऑयल का मैं इस्तेमाल करूँगी। और ये देख सकते हैं, मैंने मसाले में मैं ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक एक पिंच हींग, एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक। तो चलिए आगे मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, एक फोक लिया है, फोक आप देख सकते हैं, कांटे वाली चम्मच, उससे मैं सारे अंडों में इस तरीके से छोटे-छोटे होल कर लूँगी, जिससे अंडा हमारा फटेगा नहीं तलते समय। आप देख सकते हैं मैंने होल कर लिया। अब चलिए हम लोग अपने मसाले की तरफ। ये देखिए, मैं सारे मसाले को जार में डाल दे रही हूँ। मैंने जो जो आपको दिखाया था वही मसाले मैं डाल रही हूँ और इसको अच्छे से हम लोग पेस्ट बना लेंगे थोड़ी सी पानी डालकर। देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है। तो चलिए अब चलते हैं हम लोग अपने अंडे को तल लेते हैं।
मैंने ऑयल रख लिया था और उसमें हम लोग अंडे को थोड़े देर के लिए तल लेंगे। ये देखिए, इसको थोड़ा सा गोल्डन कलर आने देंगे इसमें। देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है। अब हम लोग अपने अंडे को निकाल लेते हैं। देखिए मैं अपने अंडे को निकाल ली हूँ। अब इसी में मैं थोड़ी और ऑयल डाल दूँगी। एक पिंच मैंने हींग डाला, एक तेज़पत्ता और इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी प्याज, एक जो मीडियम साइज़ की जो मैंने आपको दिखाया था, और अच्छे से इसे चला लेना है। इसी तरीके से मिला लें, थोड़ा गोल्डन कलर आने दें। देख सकते हैं प्याज हमारा थोड़ा थोड़ा कलर चेंज होने लगा है। अब इसमें हम लोग डाल देंगे अपने मसाले जो मैंने पेस्ट बनाकर रखा था। अब अच्छे से इसे मिला लेना है। इसी तरीके से थोड़े थोड़े देर में चलाते रहिए। देखिए मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। मैं आपको बताती हूँ कि मैं पानी क्यों ऐड करती हूँ, इससे मसाला जले ना। और देखिए डाल दे रही हूँ इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और इसको अच्छे से हमें मिला लेना है। ये देखिए इसी तरीके से मिला लें। और इसमें अब हम लोग डाल देंगे अपना नमक स्वाद अनुसार। चलिए जब तक हमारा मसाला भून रहा है तब तक हम लोग टमाटर का पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए मैं टमाटर काट के डाल ले रही हूँ। अब इसका मैं पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए मैंने पेस्ट बना लिया। चलिए अब हम लोग अपने मसाले को अच्छे से मिला लेते हैं और इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। देख सकते हैं आप, इसे भी हम लोग अच्छे से मिला लेंगे। इसी तरीके से मिला लें। देखिए मसाले में से ऑयल निकलने लगा है। अब चलिए मैं आपको आलू दिखा देती हूँ। इसको मैंने ढक दिया है थोड़ी देर के लिए। अब आलू को हम लोग दो टुकड़ों में काट लेंगे। ये देखिए इसी तरीके से दो टुकड़ों में काट लें। मैं ज़्यादा बड़ी आलू नहीं ले रही हूँ। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। ये देखिए मसाला हमारा रेडी हो चुका है। अब इसमें हम लोग आलू अपने डाल देंगे। अब इसको अच्छे से मिला लेना है आलू को इसी तरीके से। देखिए कितना अच्छा कलर आने लगा है हमारे मसाले का। मैं एक दो और और आलू डाल रही हूँ। मुझे आलू अच्छी लगती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से अंडे आलू की कड़ी। देखिए मैं पानी डाल रही हूँ। मैंने आधा गिलास पानी डाला है क्योंकि मुझे ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए, बस मुझे इतनी ही ग्रेवी चाहिए। अब देखिए मेरे कढ़ी में अच्छे से उबाल आने लगे तो मैंने अंडे को डाल दिया है और डालकर इसको अच्छे से मिला लिया है। ये देखिए कितने अच्छे से उबाल आने लगा है। अब इसमें मैं डाल दे रही हूँ गरम मसाला।
अब इसको थोड़े देर के लिए हम लोग ढककर छोड़ देंगे। चलिए इसको ढक लेते हैं हम लोग। ये देखिए मैंने ढक दिया। ये देखिए दो मिनट मेरा हो चुका है। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। अब हमारी अंडे आलू की करी रेडी हो चुकी है। अब इस पर हम लोग डाल देंगे धनिया पत्ती। चलिए अब हम लोग गैस बंद करते हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ सर्व करके। ये देख सकते हैं आप कितनी लजीज और टेस्टी लग रही है। आप चावल, रोटी किसी के साथ खाएँ, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।